कि उन्होंने कांचिपुन नाम के एक गैर ब्राह्मन को अपना गुरू बनाया जब गुरू को बोजन कराने के बाद उनकी पत्नी ने घर को शुत्त किया तो संसी रामानुजाचारिय ने उसका भी विरोध किया ये बावा साब आम्मेर्कर की बात में बोता रहा हूँ आपक 1727 को बाबा साब अम्मेर्कर ने लिखा था एक दलिद गुरू के घर में आने के बांग अपने ही घर की सुद्धी होते देख संसी रामानुजाचारिय बहुत दुखी हुए और उन्हें बहुत गुस्षा भी आया था जिस कुरूती को मिठाने के लिए वो अथक परिस्म कर रहे थे वो उनके घर से ही नहीं दूर हो सकी थी इसके बाद ही उन्होंने सन्यास ले लिया और फिर अपना पूरा जीवन समाज के हीत में लगा दिया